सलाव लिग्राम तुला वरकातों के जो उम्मीद काता हो तो खेरतेंगे वेलकम बैक तो मैंट जनल गेज रोज की तरह नया रिकुर्मेंट आज लिखिया हैं और जो आज नया जोब अपटेट करूगा और यह जो जोब है साथी अरप का है और रेश्टूरेंट का है इसमें का रिकुर्मेंट है ठीक है अगर आप पर करेंट चालो हो गया ह। अब लुक्त के वीडियो पूरा अच्छे से देख लेना पूरा समझ लेना कि उमर कितना चिह है और पात्पोर्ट कौन सा होना चीए और उसके बाद मैं बंदा रिटर्न या फिनिस चीए मुसलिम चीए या नॉन मुसलिम चीए यह सारा डीटल मैंने इस वीडियो में बताने हो ला हूँ तो आप लुक्सरी कोश्ट है कि वीडियो पूर अच्छे से देखो समझो पहले अगर आपको लगे कि हाँ यह जोब मेरे लाइक है तो इससे पहले जाए कि आप डोकुमेंटेटी करो जैसे समय डोकुमेंट बताऊंगा इस जोब के लिए मैं होता है डोकुमेंट ठीक है वी जोब करने के लिए जो पॉर्शास होता है वो डोकुमेंट क्या-क्या होना चीए करसी डोकुमेंट रेडी क्या जाता है उस पे जादा फोर्च किया करो आप लोग जो मोबाइल से फोको खीच-खीच के यह भीजते देते हैं और फोन बार-बार करते रहे तो इसमें क्या ह सीवारा बढ़ाना होता है तो उसमें क्या थे टाइम पेस्ट हो जाता है और विकेंश फूर्ण होती है तो जोप व्यडियो देखो त्याइव तो तो मैं डोकुमेंट फिले तारील कर लिया और उस जिस वीडियो में जो विकिंसी में आपको जाना हो उसमें आपको contact Nबर भी बीजिए में मिल जाता है उस नंबर पर नंबर की bilis mia करूँ तो इसमें अगरना तो रिक्वर्मेंट जरूर उसका जो विकेंसी आप देखो उसके स्किन सोड लेके साथ में भी दिया को तो उससे पता चल जाए कि हाँ इसके लिए भेजी हो तो आपका डोकुमेंट परसस करने से पहले जो भी सर्विस चार्ज हो बता दिया जाएगा अगर आप एगरी होते है नहीं है कि रियाद में ही रहेगा तो इसमें सर्विस करोपर है रेश्टोरेंट में काम करना है ड्यूटी आट गंटी होगी 1200 एकजार 200 खाने का मिलेगा तोटल आपको मैं खाना होगा आट गंट के बासुतित रिच्टी है को पता होना चाहिए कि जिस कंपणी में एगरीमेंट 8 गंटे का होता है उसमें ओबर टाइम चलता ही चलता है अगर आपका 50 रियाल ज्यादा दे यादा कंपणी 10 घंटा ले लेता है बारासों से लिए तो आपका 17-800 उठने वाला है, संडे चुट्टी होता है, संडे दिन अगर आप 4 समहिने में चुट्टी होता है, एक दो चुट्टी भी कर लिए तो आराम से उतका फुल ओबर टाइम आ जाता है, ठीके, बाकि आपको इकामा, मेडिकल कार्ड, इंसुरेंस यह सारा जो फसिलिटी होती है, यह सब कंपनी देगी, दो सल का एगरिमेंट होगा, दो सल पर जब आप चुट्टी होगे, तो आने जाने का आपको टिकेट मिलेगा, ठीके, इसके अंदर उमर 21 कंपिलीट होना चीए है, पासपोर्ट की हिसाब से, और 40 के अंदर होना पासपोर्ट, ACR भी चलेगा, कोई इसू नहीं है, इस जो आपको अप्लाई करने के लिए क्या करना है, अपना पासपोर्ट, वेक्सिन रिपोर्ट, एक पासपोर्ट साइज का फोटू, यह लेके कोई कम्पूटर और दुकान पर जाना है, जहां फोटू का प्यूपी होत पासपोर्ट साइज का फोटू स्केन कराओ, और वेक्सिन का रिपोर्ट स्केन कराओ, और सिवी जो बनावाए हो, वह एक ही पीडियाप में आप इसके पीडियाप फोर्म ने बता के प्रिफून के अंदर डालो, उसके बाद के बाद में जो यहां पे नंबर है, इस पे मै पासपोर्ट जमा करना है, क्या से क्या करना है, तो अगर आप इसमें जाना है तो जिसे से बताया हूं, तो आप डोकमेटिटी कर लो कि वीजा सारा एड़ी है, अगर आप मेडिकल कराके देते हो, जमा कराते हो डोकमेट, तो फलाइट होने में 10-15 दिन के अंदर हो आपके लिए फिर बहुत से लोग क्या करते हैं यहीं जाके वहां पूछते हैं वो पूछते पूछते उनको एक महिना हो जाता है जब सक मालूम बढ़ा काम खतम होगा इसके वजह से बोलता हूं जो आप वाट्सों पर टाइम देते हो मैसेज का वेट करते हो यहीं देखो सम अपडेट करता रहता हों तो आप लोग को जो नयान है जो सर्च करना हो चैनल को सब्सक्राइब करके रखो जब कभी भी टाइम मिले यूट्ग पर लाइन आओ तो वीडियो पूरा वाज कर लिया को टिके बाकि और कुछ पूछ ना है तो कमेंट करके फिर पूछ सकते हो आपको डिस्क्रेप्सर में मिल जाएगा अब वहाँ पर भी जाके फॉलो सब्सक्राइब कर लो वहाँ से भी आपको जोब अपडेट मिलता रहेगा और कुछ पूछ नहीं तो कमेंट करके भी पूछ सकते हो बाकि अपना ख्याव में रखे फिर मिलते हैं से नेक्स्ट वीड हुलो सब्सक्राइब